फिर से हमारे नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे gents kameez ki cutting. सबसे पहले हमारी खींच लेंगे, जो हमारा मार्जिन इधर उधर होता है उसको सही कर लेंगे, इसीलिए हमारी की खींचते हैं। यहाँ पे हम डेढ़ इंची का निशान लगा लेंगे, यहाँ पर भी हम डेढ़ इंची का निशान लगा लेंगे। ये डेढ़ इंची की हमारी फुल पट्टी है, ये हमारी कमीज है, kameez ki cutting हम आपको बता रहे हैं। ये डेढ़ इंची की हमारी पट्टी इस प्रकार से हम मार्किंग कर लेंगे। अब हम आपको लंबाई बता दें। लंबाई हमारी बत्तीस इंच है। ये बत्तीस इंच हमारी है, इसको तैंतीस इंच रखेंगे, एक इंच हमारा दबाव में चला जाएगा। फिर हम नौ से इसको हाला गिरा देंगे, पौने नौ या नौ। इसको भी मार्किंग हम कर लेंगे। और इधर जो हमारा तैंतीस इंच का निशान लगाया इसको भी मार्किंग हम कर लेंगे। फिर हम नौ और प्लस तैंतीस और यहाँ पे हम डेढ़ इंच, ये डेढ़ इंची का निशान लगा लेंगे। ये हमारा कंधे के काम में आएगा डाउन करने के। ये हमारी मार्किंग हो गई। अब हम सबसे पहले कंधी का निशान लगाएंगे। नौ दूनी अठारह इंच हमारी कंधी है, साढ़े नौ मैंने लगाया हुआ है। नौ दूनी अठारह, यहाँ पर भी साढ़े नौ लगा लेंगे हम। यहाँ पे हम साढ़े दस सामना है, ग्यारह रखा हुआ है, साढ़े दस तैयार है, ग्यारह रख रहे हैं यहाँ पे हम। यहाँ पर भी हम ग्यारह का निशान लगा लेंगे। साढ़े दस हमारा सामना तैयार रहेगा।
इस हिसाब से। याद रखना दोस्तों, वो डेढ़ इंची जो मैंने खींचा है उसको ढील करके मैंने ये निशान लगाया हुआ है। ये इस हिसाब से मार्किंग कर लेंगे हम। फिर हम कॉलर का निशान लगाएंगे पौने तीन इंच पे। इधर भी पौने तीन इंच पे लगा लेंगे हम। इस प्रकार से हम इसको गोल कर लेंगे। ये हमारी गोल हो चुकी है। फिर हम ये मारिक इस हिसाब से डेढ़ इंची डाउन कर लेंगे। ये कंधे की है हमारी। और इसको हम अब हम आपको बता दें, ये सवा इंच, एक से दो सूत ज़्यादा, इसको भी हम डाउन कर लेंगे इस हिसाब से। फिर हम इसको इस हिसाब से क्रॉस कर लेंगे। ये हमारा क्रॉस हो चुका है। ये हमारी मार्किंग हो चुकी है। और इसको हाला को हम इस हिसाब से राउंडिंग कर लेंगे। इस हिसाब से थोड़ा मोटा लग गया है, फिर भी चलेगा, अपने हिसाब से कटिंग कर लेंगे हम। और इसको हम इस हिसाब से गोल कर लेंगे। फिर हम आपको बता दें, ये हमारी बिल्कुल फिटिंग कटिंग है और ये तैयार भी हो चुकी है हमारी। अब इसको हम कट करेंगे। इसी हिसाब से इसको हम कट कर लेंगे। ये डेढ़ इंची ढील करके हम जो हमने वो डेढ़ इंची दबाव लिया था उसको हम ढील देंगे। और ये हम इसी मार्क के हिसाब से कट कर लेंगे।
ये हमारा सामने की कटिंग हो चुकी है। इसको हम थोड़ा सा इसको बाद में भी कर लेंगे हम। ये हमारा सामने की कटिंग हो चुकी है। अब हम बताएंगे आपको बैक पल्ला की कटिंग, यानी पीछे पल्ला की कटिंग। इस हिसाब से हम कपड़ा बिछा लेंगे। ये हमारा अच्छे तरीके से बिछा लिया है। अब इस पे हम अपना इस हिसाब से कपड़ा रख लेंगे सामना। ये हमारा सामना अच्छे तरीके से रख लेंगे, बिल्कुल बराबर रखना है हमें, क्योंकि इसमें पीछे भी प्लेटें दो पड़ती हैं, वो हम आपको बताएंगे। जो डेढ़ इंची का हमने दबाव उधर है, इसमें भी डेढ़ इंची का आ जाएगा, तो पीछे प्लेटें दो पड़ जाएंगी हमारी। ये हमारा यहाँ से साढ़े सात रह गया है, साढ़े सात पौने सात है, नहीं सवा सात। इसको हम इस हिसाब से सीधा कर लेंगे जो हमारा निशान लगा हुआ है, और इसको भी इस हिसाब से सीधा कर लेंगे। और यहाँ पे हम साढ़े नौ जो हमने कंधी का निशान लगाया था, नौ इंची है, नौ दूनी अठारह, साढ़े नौ लगा दिया है। और इसको हम इस हिसाब से ये वाली मारी खींच लेंगे और फिर हम आपको बता दें, ये जो है डेढ़ इंची, डेढ़ इंची जो इतना है, यहाँ पर भी हम, यहाँ पे हमारी प्लेटें पड़ेंगी। हम आपको बता दें, यहाँ से साढ़े तीन, साढ़े तीन इंची पे निशान लगा लेंगे। यहाँ पे हमारी प्लेटें पड़ेंगी।
और ये हमारा डेढ़ इंची जो सामने पल्ला में रखा हुआ था वही वाली मार्किंग डेढ़ इंची का निशान लगाया हुआ है। फिर इस हिसाब से हम मार्किंग के करने के बाद में दबाव इसमें हम ले लेंगे। आधा इंच दबाव हमने ले लिया है इसी हिसाब से, और इसको हम कट कर लेंगे। फिर इसको इस हिसाब से रख लेंगे हम। ये हमारी कटिंग बैक पल्ला की हो चुकी है। अब हम आपको बताएंगे, अभी वीडियो में बने रहना क्योंकि इसमें अभी और भी कुछ बताने को बाकी है। ये हमने ओपन काट लिया है। अब हम आस्तीन के बारे में बताएंगे। आस्तीन फ़िलहाल वही कटती हैं जो शर्ट में भी कटती हैं, इसमें कोई ज़्यादा विशेष प्रॉब्लम नहीं होता है। यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे हम आधा इंच लमसम निकाल करके, और यहाँ पे हम तेईस का निशान लगा देंगे। चौबीस इंच हमारी आस्तीन है, एक इंची कम कर लेंगे जो कफ हमारे पड़ेंगे। यहाँ पे साढ़े पाँच का निशान लगा लेंगे। यहाँ पे दो इंची हम डाउन कर लेंगे और यहाँ पे हम नौ इंची का निशान लगा लेंगे। और इसको हम क्रॉस कर लेंगे इस हिसाब से।
ये हमारी कटिंग आस्तीन की भी हो चुकी है। ये हो चुकी है हमारी आस्तीन। अब हम आपको बता दें, इसको अपनी तरफ हम दो पल्ला ऐसे कर करके खोल लेंगे हम और इसको हम डाउन कर लेंगे लमसम सवा इंच, ये एक से दो सूत ज़्यादा या डेढ़ इंची तक का हम डाउन कर लेते हैं इस हिसाब से। ये हमारी आस्तीन हो चुकी है। इस हिसाब से इसको हम बराबर कर लेंगे। दबाव छोटा बड़ा होता है तो उसको हम छांट लेंगे। फिर हम आपको बता दें त्योरा की कटिंग। ये दो पल्ला एक, इसमें दो त्योरा लगेंगे। इसको एकदम बराबर कर लेंगे इस प्रकार से। जी हमारे बराबर कर लेंगे। इसमें एकदम दो त्योरा की कटिंग हम करने जा रहे हैं। इस हिसाब से बराबर कर लेंगे और इसको हम साढ़े नौ साढ़े नौ जो हमने कंधे का निशान लगाया हुआ था, अठारह इंच था, साढ़े नौ मैंने लगाया हुआ था, तो यहाँ पे भी साढ़े नौ हम निशान रख लेंगे और यहाँ पे डेढ़ इंची कम कर लेंगे हम। यहाँ पर भी डेढ़ इंची का निशान लगा लेंगे हम। इसको मार्किंग कर लेंगे हम। फिर यहाँ पर हम पौने तीन इंच का निशान लगा लेंगे। इसको इसी हिसाब से हम गोल कर लेंगे। इसको हम क्रॉस कर लेंगे, जो कंधे में हमने किया था उसी हिसाब से कर लेंगे। फिर यहाँ से हम साढ़े चार या पौने पाँच पे निशान लगा लेंगे। इधर भी हम चार पे निशान उठा लेंगे। ये हमारा बराबर।
ये हमारा साढ़े नौ, इधर भी हमारा साढ़े नौ। इसको क्रॉस कर लेंगे बस। फिर ये हमारी कटिंग इसकी कर लेंगे इसी हिसाब से। ये हमारी कटिंग हो चुकी है। इसी प्रकार से आप कटिंग त्योरा की भी कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन त्योरा हमारी कटिंग हो चुकी है। आप बहुत अच्छे तरीके से कमीज की कटिंग कर सकते हैं। इसी प्रकार से हमारे वीडियो में आप अंत तक देखे, देखते रहें। हम आपको हर कटिंग, हर डिजाइन, हर चीज़ के बारे में हम आपको बताते रहेंगे। तब तक अगले वीडियो के लिए हमारे आप तैयार रहें। Okay, thank you.